देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी। देख लो चौपाल, देख लो चौपाल रे सब बड़ा बडेरा, रे सब बड़ा बडेरा आओ जी, सब लोग लुगाया आओ जी, टाबरिया ने संग ल्याओ जी।
चौपाल देखने वाला सबला दर्शकों ने राम राम सा। भाई आज के चौपाल में आपा चर्चा करांगा TB ROG-KARAN, बचाव और बीका उपचार का बारे में। यह तो आपने सबने पता है कि टीबी एक आम बीमारी है, लेकिन अगर सावधानी नहीं रखी जाए तो कई मामला में आज संक्रमित बीमारी बहुत घातक भी सिद्ध हो सके। आपनी दुनिया का एक तिहाई लोग टीबी से संक्रमित है और कहो जावे है कि प्रति सेकंड में प्रति व्यक्ति टीबी से संक्रमित हो जावे है। इसलिए आपने सावधानी बरतनी बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसा कौन कौन सा कारण है जिससे टीबी हो सके है, इको बचाव के है और उपचार आपा किया ले सका है, इको इलाज किया ले सका है। सरकार की तरफ से भी ऐसा बहुत सारा कार्यक्रम चलाया जा रहा है जिससे लोगों में ज्यादा से ज्यादा टीबी के बारे में जानकारी हो और इको इलाज लेनो भी के लिए संभव हो जाए, यानी आसान हो जाए और सही तरीका से इलाज अगर पूर्ण तरीका से अगर आपा लेवा तो टीबी ने आपा हरा भी सका। हाँ तो ई लिए ही आज अपनी चौपाल में आपा चर्चा कर रहे हैं TB ROG का बारे में और चर्चा करवा के लिए पधारे हैं डॉक्टर विनोद कुमार गर्ग साहब, जो कि स्टेट नोडल ऑफिसर हैं TB रोग विभाग से। डॉक्टर साहब, आपको बहुत बहुत स्वागत है चौपाल में।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, जी हाँ, आज आप टीबी का बारे में चर्चा कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपने दर्शकों ने बता दिया आ बीमारी है कि इन्हें क्या समझ सका हाँ आप
टीबी एक अन्य रोगों की जैसे ही कीटाणु जनित रोग है, अर्थात एक कीटाणु विशेष से होती है जिसका नाम होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। जब ये किसी भी स्वस्थ व्यक्ति के अंदर प्रवेश करता है तो ये फेफड़ों को अधिकतर नुकसान पहुंचाता है और वहाँ पर इस रोग की होना हो सकता है, रोग टीबी का हो सकता है। अर्थात ये एक कीटाणु जनित रोग है और ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है,
फैल सके हैं, तो अपन इन्हें संक्रामक बीमारी भी बोला।
संक्रामक।
हाँ डॉक्टर साहब, जी हाँ, बोलो जाए कि टीबी सिर्फ फेफड़ा को ही होवे, लेकिन अपने शरीर में जितना भी अंग है भी हर जगह टीबी हो सके, तो कहीं आप मान सका कि TB ROG का बहुत सारा प्रकार है?
हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। टीबी मुख्यतः मतलब पिचासी प्रतिशत लोगों में फेफड़ों के अंदर होती है। बचे हुए पंद्रह प्रतिशत रोगों में लोगों में ये शरीर के किसी भी अन्य अंग में हो जाती है, जैसे लसिका ग्रंथि है, फेफड़े के बाहर की झिल्ली है, दिमाग है, दिमाग के बाहर की झिल्ली है, हड्डियां हैं जिसमें विशेष रूप से रीढ़ की हड्डी है, जोड़ है, पेट है, हृदय है, जनन अंग है, अर्थात लगभग लगभग हर अंग में ये टीबी की बीमारी हो सकती है।
हो सके है। तो अगर हर अंग में टीबी की बीमारी हो सके तो इको कारण के है, क्यों इंसान ने टीबी हो जावे और अलग अलग जगह भी हो सके है?
कारण जैसा कि मैंने बताया कि अगर कोई फेफड़े का व्यक्ति जिसको फेफड़े की टीबी है अगर खांसी करता है तो हवा के अंदर उसके जो कीटाणु हैं वो आ जाते हैं, और जब कोई स्वस्थ व्यक्ति उस वातावरण में रहेगा, उस हवा का उसके फेफड़ों के अंदर प्रवेश होगा तो उसके फेफड़ों में वो कीटाणु पहुंच जाएंगे और फिर संभावना है कि उसको वो टीबी का रोग हो जाए।
हो सके।
अर्थात ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पहुंचने वाली बीमारी है।
तो ई के लिए तो ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए कि अगर कोई टीबी को मरीज है या रोगी है तो भी से आपने उचित दूरी बनानी चाहिए या मास्क को आप प्रयोग कर सका हाँ, जिसे बीका जो भी कीटाणु है वो अपना शरीर में प्रवेश नहीं करें। डॉक्टर साहब, जैसे खांसी जुकाम है, बुखार है तो आम परेशानी हो जाए तो आप किया समझ सका हाँ कि भाई आपनी जो रोग है वो टीबी भी हो सके है?
टीबी रोग का जो फेफड़े की बीमारी है उसके कुछ लक्षण होते हैं। अगर वो लक्षण अगर किसी व्यक्ति में है तो अपन आशंका कर सकते हैं कि अमुक व्यक्ति को टीबी होगी फेफड़ों की। उन लक्षणों में सबसे प्रमुख है खांसी। अगर किसी व्यक्ति को दो हफ्ते हो गए हैं और खांसी नहीं मिट रही है, या उसको दो हफ्ते हो गए हैं बुखार नहीं मिट रहा है, उसका उसका वजन कम हो रहा है, या उसके मुंह से खून आ रहा है, या किसी कारण से छाती का एक्सरे करवाया है तो उसके अंदर कोई निशान आया है, तो उस व्यक्ति को टीबी हो सकती है।
हो सकती।
ये इसके प्रमुख लक्षण है।
मतलब ज़्यादा बुखार आ जाए या लंबा समय तक खांसी है या बलगम में आपने खून आ रहे हो तो आप समझ सका कि आपने टीबी की परेशानी हो सके है।
खांसी चल खून आ जाए हो सके।
अगर आप आम दवाई खांसी की लेवा और आपनी खांसी ठीक हो गई तो इको मतलब टीबी नहीं है, लेकिन अगर ठीक ही नहीं हो रही है, लंबा समय तक है तो आप मान सका हाँ।
मान सका, बिल्कुल।
इको फैलाव आपने बताया कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति ने हो सके है अगर कोई व्यक्ति संक्रमित है तो।
हम्म।
और भी कोई कारण है सिर्फ छींकबा या खांसबा से ही होवे, या बीका बर्तन इस्तेमाल करबा से या कपड़ा से या मरीज की देखभाल करबा से या बीकी साथ में भोजन करबा से, ऐसी भी कोई चीज़ हो सके जिसे आप फैले है?
नहीं, ये केवल भ्रांति मात्र है। ये बीमारी केवल और केवल खांसने से या छींकने से जो कीटाणु प्रवेश करेंगे वातावरण में, उनको अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति सांस लेगा तो ही होगा। बीमार व्यक्ति के साथ खाना खाने से, उसके साथ रहने से, उसके बर्तनों को इस्तेमाल करने से, उसको छूने से ये बीमारी नहीं फैलती।
नहीं फैलती है। तो आप बात ध्यान देवा की है कि भाई अगर कोई व्यक्ति ने टीबी है तो भी अलग थलग नहीं करना है, अपने परिवार के साथ ही रखना है, क्योंकि संक्रमण सिर्फ बीका खांसबा या छींकबा से ही फैल सके है और कोई तरीका से संक्रमण नहीं फैल सके। लिए भी की सावधानी या भी की सेवा करवा में आपा कोई कोताही नहीं बरता, भी बिल्कुल अलग नहीं कर दें कि भाई आप बीमार हो तो आप दूर ही रहो, ऐसो नहीं है। टीबी फैलबा का जो कारण बताया है बस वही है, इसलिए सावधानी ही बचाव है। अगर आप सही तरीका से भी की देखभाल करा तो मरीज जल्दी से जल्दी ठीक हो सके है।
डॉक्टर साहब, इकी जांच कौन कौन सी होवे है? आप टीबी की जांच कहाँ करवा सका और कौन कौन सी जांच होवे है?
जैसे कि मैंने बताया कि फेफड़ों की टीबी मुख्य है, तो हम सबसे पहले बात करेंगे फेफड़ों की टीबी की।
जी।
फेफड़ों की टीबी की जांच के लिए दो मुख्य जांचें होती हैं, एक तो बलगम की जांच और एक छाती का एक्सरे। बलगम की जांच हर सरकारी स्वास्थ्य केंद्र पर उपलब्ध है। सामान्य जांच जो होती है उसके द्वारा इसका पता लग सकता है और एक्सरे भी हर जगह लगभग लगभग उपलब्ध होता है। इसकी जो दूसरी जांचें हैं, जो नई जांचें आ रही हैं कुछ, जिनको हम मोलिकुलर टेस्ट बोलते हैं, वो कुछ स्थान विशेष या अस्पताल विशेष में ही उपलब्ध होती हैं। आवश्यकता होने पर सैंपल को वहाँ भेजा जाता है और बलगम की जांच करते हैं। फेफड़ों के अलावा जो अन्य अंग हैं उनकी अगर टीबी की आशंका है, जैसे मैंने बताया कि लसिका ग्रंथि की जांच है या फेफड़े की बाहर की झिल्ली की में टीबी है या दिमाग की टीबी है, तो उसकी जांचें फिर डिपेंड करता है कि किस अंग में है। अंग विशेष के अनुसार उनकी जांचें होती हैं। वहाँ से कोई मांस का टुकड़ा लिया जाता है या कोई पानी है वहाँ से तो पानी लिया जाता है और उसकी हम जांच करते हैं।
जी, तो आ तो बात हो गई जांच की। जो अगर अपना कोई मरीज है जिन्हें टीबी है और भी की जांच हो चुकी है, भाई आप संक्रमित हो, तो भी मरीज ने के के सावधानी बरतनी चाहिए खुद के लिए भी कि भी इन्हें ज़्यादा परेशानी नहीं हो और आप ही कि भाई कोई और व्यक्ति भी से संक्रमित नहीं हो।
ये मुख्य रूप से फेफड़े की बीमारी ही है जो दूसरे व्यक्ति में फैल सकती है।
जी।
अर्थात जो व्यक्ति को फेफड़े की टीबी है उसको खांसते और छींकते समय अपने मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए, जिससे कि वो कीटाणु वातावरण में प्रवेश न कर पाए और वो किसी दूसरे व्यक्ति को बीमारी न कर पाए। इसलिए सबसे मुख्य और अहम बात है कि खांसते और छींकते समय मुंह पर कपड़ा रखना चाहिए, इधर उधर नहीं थूकना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, जी हाँ कि आपने बताया कि अगर फेफड़ा की टीबी है तो ही आप फैला सका।
जी।
जी हाँ कि अपना दिमाग में टीबी हो गई है अपनी, आपने बताया कि गला में अगर है या कोई महिला है बिकर यूट्रस में है या आपने कोई और जगह टीबी है तो वो टीबी आप फैला नहीं सका।
हम्म। नहीं, वो टीबी नहीं फैलती है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में वो टीबी नहीं फैलती है।
और घातक कौन सी हो सके? आप सिर्फ फेफड़ा की टीबी नहीं घातक समझा या शरीर का कोई भी अंग में होनो टीबी ने घातक हो सके?
नहीं, किसी भी अंग में जो टीबी होगी वो घातक हो सकती है। विशेष रूप से जैसे दिमाग की टीबी है वो घातक हो सकती है, स्पेशली छोटे बच्चों के अंदर।
हम्म।
अगर कोई दिल के बाहर की टीबी है, वहाँ पानी भर गया है तो वो भी घातक हो सकती है। फेफड़े के बाहर की टीबी, इसमें बहुत ज़्यादा पानी भर गया है, वो भी कभी-कभी ज़्यादा परेशानी का सबब बन सकती है।
हम्म।
कभी-कभी पेट की टीबी होती है, आंतों में रुकावट आ जाती है, वो भी अगर समय पे इलाज नहीं लें तो वो भी घातक हो सकती है।
अच्छा। मतलब अगर कोई व्यक्ति ने अगर टीबी है तो भी के के तकलीफ हो सके है?
ये सारी तकलीफें उस बात पर निर्भर करेंगी कि किस अंग में है।
किस अंग में टीबी है?
अगर फेफड़ों की है तो खांसी होगी, बलगम होगा, बुखार होगा, छाती में दर्द होगा, मुंह से खून आएगा, अगर लसिका ग्रंथि की टीबी है तो गले में या बगल में गांठ हो जाएंगी। पेट की टीबी है तो उसमें पानी भी भर सकता है, पेट की आंतों में रुकावट भी हो सकती है। फेफड़े के बाहर की टीबी है तो फेफड़ों के बाहर पानी भर सकता है। अगर हड्डी की टीबी है या जोड़ की टीबी है तो जोड़ में सूजन और पानी भर सकता है। जनन अंगों में टीबी है, विशेषकर अगर महिलाओं को, तो उनमें इम्पोर्टेंस मतलब उनमें बाल बच्चे नहीं होंगे, ऐसी भी आशंका बनी रहती है। इसलिए ये डिपेंड करता है कि किस अंग में टीबी है।
जी, तो जी अंग में टीबी है बीके हिसाब से ही बिने परेशानी और तकलीफ भी हो सके है।
बिल्कुल
इको इलाज पूर्ण तरह से संभव है, तो इको इलाज आप किया ले सका और कितना समय लंबो इलाज है?
इसका पूर्ण इलाज उपलब्ध है। सामान्य टीबी जो होती है, जिसको हम ड्रग सेंसिटिव टीबी कहते हैं, उसका इलाज तो छः महीने का लगभग चलता है और मरीज पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाता है।
स्वस्थ हो जाता है।
अगर वो टीबी कुछ ऐसी है जिसको हम ड्रग रेजिस्टेंट टीबी बोलते हैं, वो पाई जाती है, तो उसका इलाज थोड़ा लंबा चलता है, जो कि लगभग नौ महीने से लेकर बीस माह तक हो सकता है। डिपेंड करता है कि किस तरह का उसमें रेजिस्टेंस पैटर्न आया है।
जी, और डॉक्टर साहब अगर कोई व्यक्ति ने इलाज शुरू कर दियो है और बीच में कोई कारणवश छोड़ दियो है या घबरा के छोड़ दियो है, तो कहीं आपने इलाज दोबारा से लेना पड़ेगा या आप दो तीन दिन बाद फिर से शुरू कर सका, इनमें कोई परेशानी भी हो सके?
देखो, सबसे पहले तो कोशिश ये होनी चाहिए कि वो इलाज छोड़े ना। इलाज शुरू करने से पहले उसकी समझाइश अर्थात काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको समझाया जाता है कि आपका इलाज छः महीने तक चलेगा, लगातार लेना है। अगर ये बातें उसको समझा दी तो छूटने की, बीच में छूटने की संभावना बहुत कम हो जाती है। परंतु फिर भी अगर वो किसी भी कारण से दवा छोड़ देता है और उसने दवा छोड़ी है एक महीने से कम समय के लिए, तो जहाँ से उसने इलाज छोड़ा था वहीं से हम दोबारा शुरू कर देते हैं। परंतु एक महीना हो गया है उसको आखिरी खुराक लिए हुए, तो फिर हम उसको नए सिरे से दवाई शुरू करते हैं, उसकी जांच करते हैं और नए प्रकार से उसकी दवाएं शुरू करते हैं।
जी, और आपने जो मरीज है बिने खान पीन में के के चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए कि मतलब कौन सी चीज़ तो बिने खानी चाहिए और कौन सी नहीं खानी चाहिए जिससे रोग बढ़े नहीं?
ये आजकल देखने को मिला है कि कुपोषण अगर है तो बीमारी बढ़ने की संभावना ज़्यादा होती है। इसलिए भोजन, संतुलित भोजन उसको ज़रूर लेना चाहिए और विशेष रूप से उसमें प्रोटीन की मात्रा होनी चाहिए। अर्थात उसके भोजन में दूध भी होना चाहिए, चने दाल भी होनी चाहिए और दूध के दूसरे प्रोडक्ट्स भी हो सकते हैं। प्रोटीन की मात्रा अच्छी होनी चाहिए,
मतलब खान पीन को आपने पूरा ध्यान रखना चाहिए।
बिल्कुल।
कहीं अपना आ रोग में दिनचर्या को भी कोई फर्क पड़े है कि आपने अगर दिनचर्या सही नहीं है, अगर आप लेट उठा, हाँ बहुत आलस वालो अपना जीवन है या काम धंधो आपनो बहुत ज़्यादा मजबूती वालो है या मेहनत वालो है, तो भी आ, रोग हो सके है?
इन चीज़ों का सीधा तो कोई संबंध नहीं है, परंतु अगर दिनचर्या ठीक नहीं है, किसी व्यक्ति की आलस बहुत है, समय पर भोजन नहीं है, समय पर आराम नहीं है, तो उस व्यक्ति में रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है।
जी।
और जब रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होगी तो बीमारी होने की संभावना बढ़ जाएगी और बीमारी होने के बाद उसकी ज़्यादा बढ़ने की भी संभावना बढ़ जाएगी।
जी जी हाँ कि डॉक्टर साहब, आप टीबी की बात कर रहे हैं तो बोले जा रहे हो कि बार बार कि फेफड़ा का टीबी ज़्यादा हो है, तो कहीं अपन यूं मान सका कि जो लोग धूम्रपान करें हैं या नशो करें, कोई आ, कोई किसी चीज़ को सेवन करें अधिक मात्रा में, तो कहीं भी की संभावना बढ़ सके है टीबी होवा की?
हम्म। बिल्कुल, धूम्रपान, अल्कोहल, तंबाकू वगैरह ऐसी चीज़ों का सेवन करने से टीबी की बीमारी होने की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए।
बढ़ जाती है। और जो व्यक्ति लगातार इको सेवन करे हो तो वो क्या परहेज कर सके, या क्योंकि एकदम से तो कमी नहीं हो सके क्योंकि आदत आपने शरीर ने पड़ चुकी है, तो किया आपा ई लत से दूर जा सका? हाँ,
उसके लिए तो सबसे पहले उसकी समझाइश बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप इन चीज़ों को नहीं छोड़ोगे, धूम्रपान को, मद्यपान को नहीं छोड़ोगे, तो आपको कई बीमारियां आपके शरीर में प्रवेश कर जाएंगी, उनका ठीक होना मुश्किल होगा। धूम्रपान वगैरह से जैसे टीबी की बीमारी भी बढ़ सकती है, कैंसर की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए समझाइश बहुत ज़रूरी है और अगर समझाइश से नहीं कुछ हो रहा है तो हमारे जो साइकेट्रिक डॉक्टर्स हैं वो उसका इस पर संबंध में इलाज करते हैं,
इलाज कर सके। और एक व्यक्ति ने अगर एक बार टीबी हो गया है, पूरा इलाज ले रही हो है, आप मान सका कि वो बिल्कुल ठीक है,
हाँ, वो उस समय बिल्कुल ठीक है, ठीक होने पर ही हम उसका इलाज छः महीने के पश्चात बंद करते हैं।
बंद करते, कहीं दोबारा होबा की संभावना भी रहे है?
दोबारा होने की संभावना बहुत कम रहती है, ना के बराबर है, परंतु इसमें पूर्ण रूप से ना नहीं कह सकते। इलाज पूर्ण होने के बाद अगर उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है किसी भी कारण से, तो उसमें टीबी की बीमारी दोबारा हो सकती है, या कोई नया इन्फेक्शन लग जाए, वो फिर किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ जाए जिसको टीबी है, तो उसको पुनः टीबी होने की संभावना बनी रहती है।
जी। बढ़ सके। तो इसको मतलब है कि भाई अपना शरीर में आपने खान पीन को पूरा पूरा ध्यान रखना है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है अपने शरीर में बनी रहनी चाहिए कि अगर आपनो शरीर थोड़ा सा भी कमजोर हुए तो आप कोई सी भी बीमारी ले सका, खास करके टीबी की बीमारी की जब आप बात कर रहे हैं तो आप बीमारी भी लग सके। इसलिए अपने शरीर ने मजबूत करवा के लिए अपनी दिनचर्या भी सही रखनी है और अपना खान पीन पर पूरा पूरा ध्यान भी रखना चाहिए। डॉक्टर साहब, आपने जब इलाज ले लियो है तो आपने जो सरकार की तरफ से प्रयास चल रहे हैं, जो कार्यक्रम चल रहे हैं, डॉ, डॉट्स को कार्यक्रम है, तो बी कार्यक्रम के बारे में भी जानना चाहा कि वो कार्यक्रम क्या है।
सबसे पहले तो मैं आपको निवेदन करूं कि इसकी जांच बिल्कुल मुफ्त है। जो बलगम की जांच करते हैं या बलगम की दूसरी जांचें करते हैं वो सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर निःशुल्क उपलब्ध है। अगर टीबी पाई जाती है तो इसका इलाज, चाहे वो छः माह का है साधारण टीबी में या वो ज़्यादा माह का है डीआर टीबी में, वो भी बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध है। इसके अलावा कुछ ऐसी योजनाएं हैं जो मरीजों के हित में काम कर रही हैं, जिसमें एक है मुख्य निक्षय पोषण योजना, अर्थात मरीज को जब तक इलाज चलेगा उसके अच्छे पोषण के लिए सरकार के द्वारा पाँच सौ रुपये प्रति माह उसको दिए जाते हैं, जिससे कि वो अपने पोषण पर खर्च कर सके।
जी।
इसके अलावा कुछ ऐसी योजनाएं हैं कि कोई व्यक्ति अगर जिसको खांसी हो रही है, बलगम है, उसको अस्पताल लेकर जाता है कोई भी व्यक्ति और उसको अगर टीबी पाई जाती है तो उस व्यक्ति को प्रोत्साहन के रूप में भी कुछ राशि सरकार की तरफ से दे होती है।
दे होती है। तो लोगों ने इन्हें छुपावा की ज़रूरत नहीं है। कई लोग ऐसा है कि भाई आपने टीबी हो गई है तो लोग अपने साथ नहीं बैठेगा, आपनो ध्यान नहीं देगा या आपने से बातचीत कम कर देगा, ई कारण भी लोग जाकर इलाज नहीं लेवे हैं। तो ऐसा लोगों ने आप क्या समझा सका? ऐसा भी कोई कार्यक्रम चल रहे हो कि लोगों ने समझ में आए कि भाई टीबी कोई ऐसी घातक बीमारी नहीं है, या जो पहले की बात है कि छूत की बीमारी आप माना हाँ, लेकिन सिर्फ संक्रमण खांसबा या छींकबा से ही हो सके, because साथ रहबा से संक्रमित नहीं हो।
तो टीबी के बारे में ये सभी को समझना होगा कि टीबी किसी भी व्यक्ति को हो सकती है, चाहे अमीर है चाहे गरीब है, छोटा बच्चा है, वयस्क है, बुजुर्ग है, महिला है, पुरुष है, पढ़ा लिखा है, अनपढ़ है, किसी भी व्यक्ति को टीबी हो सकती है।
जी। जी।
इसलिए आपको तकलीफ है तो तुरंत अस्पताल में दिखाना चाहिए। कोई शंका या शर्म की इसमें बात नहीं है, क्योंकि मैं कह रहा हूँ किसी भी व्यक्ति को हो सकती है। जितना जल्दी अपन अस्पताल में दिखाएंगे उतनी जल्दी इनकी जांच होगी और उतना जल्दी इलाज शुरू होगा, जिससे कि इलाज शुरू होने के बाद वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलेगी।
जी, कि मतलब इलाज अगर आपनो समय पे शुरू हो जाएगा ना तो आप दूसरा व्यक्ति ने संक्रमित कर सकेंगा और बल्कि आपनो शरीर जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा, तो आपनो जो टीबी रोग के आपने परेशानी है वो सब ठीक हो सके है। एक कि अपना जो परिवार में अगर कोई एक मरीज है टीबी को, तो आपने परिवारजन की क्या भूमिका हो सके कि बी की देखभाल किया करे?
सबसे पहले तो उसकी जल्दी से जांच कराना, उसका जल्दी से इलाज शुरू करना और जैसा कि आपने भी बताया उससे प्रेम भाव बना के रखना, उसको बिल्कुल भी अपने परिवार से अलग नहीं करना है, उसको अपने साथ ही रखना है। पुनः बता रहा हूँ कि साथ रखने से, साथ रहने से, साथ खाना खाने से, कपड़े इस्तेमाल करने से ये बीमारी नहीं फैलती है। केवल और केवल उस व्यक्ति को सलाह दें जो बीमार है कि खांसते और छींकते समय अपने मुंह पर कपड़ा रखें और इधर उधर ना थूके। अगर इन बातों का ध्यान रखेंगे तो परिवार के किसी भी जन को ये बीमारी नहीं होगी।
नहीं होगी। मतलब कोई भी व्यक्ति नहीं हो सके। जी हाँ, आपने शुरुआत में भी कही और आपना जो आंकड़ा है वो भी बतावे है कि भाई दुनिया की एक तिहाई जनसंख्या आज टीबी रोग से ग्रसित है और हर सेकंड में हर व्यक्ति ने इनको संक्रमण लग रहे है। तो भाई आज मेरे को भी हो सके है, कल आपने भी हो सके, तो सिर्फ सावधानी ही बचाव है और इनमें घबरावा की कोई ज़रूरत नहीं है। अपनी सरकार की तरफ से जो कार्यक्रम चल रहे है भी में आप अपने अस्पताल में जाकर भी को मुफ्त इलाज भी ले सका। डॉक्टर साहब, जो आपने बताया हो कि तीन महीना, छः महीना या इससे ज़्यादा समय जो भी दवाई मिले है और महीना में पाँच सौ रुपया आपका खान पीन के लिए मिले हैं कि आपनी सेहत बनी रहे, तो आज सारी चीज़ें मुफ्त हैं।
बिल्कुल। हाँ, ये सारी चीज़ें मुफ्त है। ये इसकी जांच मुफ्त है, इसका इलाज मुफ्त है। इलाज के दरमियान कोई दूसरी तकलीफ होती है मान लीजिए तो वो भी मुफ्त है और पोषण के लिए पाँच सौ रुपये सरकार दे।
सरकार की तरफ से मिले है।
जैसे इलाज बहुत लंबो चले है तो कई लोग ऐसा हैं या कोई बच्चा ने भी हो गई है या कोई महिला ने है कि खासकर दवाई लेबा में आपने तकलीफ हो सके, तो कहीं ऐसो भी है कि कोई ध्यान रखबा की भी कोई लोग है कि भाई दवाई रोज समय पर ली गई है कि नहीं ली गई है, इको आपा किया देख रेख करा?
हम्म।
हाँ,
इसके लिए सरकार की तरफ से जो डॉट्स योजना है, डायरेक्टली ऑब्जर्व ट्रीटमेंट, अर्थात दवाएं मरीज को सरकारी अस्पताल में या इवन प्राइवेट अस्पताल में स्वास्थ्यकर्मी की देखरेख में दी जाती है और दवा देने के बाद वो अपने रिकॉर्ड में रखता है कि आज अमुक रोगी अस्पताल आया और उसने दवा खाई।
जी, हम्म।
तो ये ऐसी योजना है जिससे कि ये हमको पता रहता है कि कौन व्यक्ति दवा खा रहा है, खा के लिए आया है और कौन व्यक्ति दवा खाने के लिए नहीं आया है। इसी क्रम में दूसरे नई तकनीक का यूज़ करते हुए ये भी होता है कि दवा जब वो निकालता है तो ब्लिस्टर में उसको एक टेलीफोन नंबर मिलता है, वो टेलीफोन नंबर पर डायल करता है टोल फ्री नंबर पर, तो वो उसकी ये दर्ज हो जाता है कंप्यूटर के माध्यम से कि अमुक व्यक्ति ने दवा खा ली है। अगर उसने डायल नहीं किया है तो ये माना जाता है कि अमुक व्यक्ति ने दवा नहीं खाई है। फिर सरकारी मशीनरी थोड़ा काम करती है और उनसे पूछताछ करती है कि आपने दवा क्यों नहीं खाई। इसका पूरा मकसद यही है कि मरीज़ दवा लगातार खाए।
जी, और लगातार अगर आप दवाई लेंगा तो ही कोई इलाज सही तरीका से हो सके, क्योंकि अगर आपने बीच में छोड़ दिया है तो आपने ही शरीर में परेशानी है, कोई और ने तो परेशानी होगी नहीं। ई ले भलाई ई में ही है कि भाई अगर इलाज एक बार शुरू किया है तो भी ने पूरो लेना चाहिए। डॉक्टर साहब, बहुत सारा लोग ऐसा है गली मोहल्ला में जो झिझक करे हैं, जाबा से डरे हैं, तो कहीं आपनी चिकित्सा में ऐसी भी कोई लोग हैं जो घर घर जाकर देखे हैं कि कोई व्यक्ति ने ऐसी परेशानी तो नहीं है, बिने समझावे है और दवाई लेबा के लिए प्रेरित भी करे हैं?
हाँ, ऐसी भी योजना है जिसको हम एक्टिव केस फाइंडिंग कहते हैं, अर्थात समय समय पर हमारे कार्यकर्ता, स्वास्थ्य कार्यकर्ता रोगियों के घर जाते हैं और उनसे मालूम करते हैं कि कोई खांसी, कफ, बुखार का मरीज़ तो नहीं है। अगर कोई मरीज़ है तो उसको सलाह देते हैं कि वो नज़दीकी पीएचसी पर जाकर अपनी जांच करवाए और कुछ बीमारी आने पर दवा का सेवन करें।
जी। जैसे टीबी के बारे में आपने सबने पता है, पूरी दुनिया जाने है, तो टीबी बहुत पुरानी बीमारी हो सकती, तो ई के लिए कोई टीको नहीं बने हुआ अभी तक क्यों इतना लंबो समय चले है कि ई के लिए कोई एक ऐसी दवा है कि भाई आपन लेवा और आपन ठीक हो जावा?
जी। नहीं, इसका एक टीका उपलब्ध है जो जन्मते हुए बच्चे को लगाया जाता है, जिसको बीसीजी का टीका कहते हैं।
जी।
इसको लगाने के बाद फ़ायदा ये मिलता है, अधिकतर की जो दिमाग की कॉम्प्लिकेटेड टीबीज होती है उनकी होने की आशंका संभावना कम हो जाती है।
जी।
इसलिए हर माता पिता ध्यान दें कि उनके घर में अगर किसी बच्चे ने जन्म लिया है तो जन्म के तुरंत बाद ये टीका लगवा लें,
हम्म। लगवाया जा सके है। तो भाई जन्मता आपने टाबर ने टीको ज़रूर से लगवाना है जो कि बीसीजी का नाम से उपलब्ध है, जिसे आपने ज़्यादा परेशानी होबा से आप बच सका। डॉक्टर साहब, फेफड़ा की टीबी की तो आपने बात कर ली है, लेकिन जो आपने शरीर का बाकी अंगा में टीबी होवे बे होबा को कारण क्या हो सके है कि भाई दिमाग को टीबी क्यों हो गए वो है या कोई और जगह टीबी क्यों हो जावे?
हम्म। हम्म। उन सब का कारण यही है कि वो फेफड़े के माध्यम से ही बीमारी फैलती है।
अच्छा।
अगर किसी व्यक्ति को कमजोरी है, अर्थात इम्यूनिटी कमज़ोर है उसकी, तो अन्य अंगों की टीबी की संभावना बढ़ जाएगी। या अगर उसमें एचआईवी की पॉजिटिविटी है, एचआईवी पॉजिटिव व्यक्ति है, तभी भी उसमें फेफड़ों के अलावा अन्य अंगों में टीबी होने की आशंका बढ़ जाएगी,
बढ़ सके है। तो इसलिए आपने सबसे पहले तो आपने खांसी जुकाम को ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर एक बार आपने टीबी का जो कीटाणु आपने शरीर में है वो अगर दूसरे अंग में फैल गया तो आपने परेशानी हो सके है।
बिल्कुल हो सके।
और ज़रूरी नहीं है कि व्यक्ति ने एक बार अगर टीबी हो गई तो दोबारा नहीं हो, दोबारा होबा की संभावना भी है, लेकिन हाँ वो ना के बराबर है अगर आप सावधानी बरता और अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है भी ने अपना शरीर में बनाए रखा। और सावधानी ही बचाव है, जिया कि डॉक्टर साहब ने बताया कि अगर आप भीड़ में जा रहे हैं और कोई रोगी व्यक्ति है तो वो स्वयं सावधान रहेगा तो दूसरा ने भी बचाव हो सके है। डॉक्टर साहब जी हाँ कि आम लोगों में जागरूकता अब बढ़ी है, लोग आवे भी हैं और इलाज भी लेवे हैं, लेकिन फिर भी इतना समय से लंबो आपनो कार्यक्रम भी चल रहा है, तो फिर भी आपने जो प्रतिशत है बी में कितनी कमी आई है टीबी रोग हुआ में?
निश्चित रूप से इसमें कमी आई है, परंतु वर्तमान में जो हम तरीके ईजाद कर रहे हैं, काम में ले रहे हैं, उसके अनुसार ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्ति जो टीबी के लिए अस्पताल नहीं आ पा रहे हैं उनको अस्पताल में लाना, उनको जांच करके बीमारी का पता लगाना और एक पोर्टल है उस पर एंट्री करना, जिससे कि हमको पता लग सके कि आखिर मरीज हैं कितने।
हम्म।
तो वर्तमान में जो क्रिया चल रही है वो ये चल रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों को हम पोर्टल पर लेकर आएँ और सरकार को जानकारी मिले कि कितने मरीज सोसाइटी के अंदर हैं। जब ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों की हम जांच करेंगे और उनको इलाज पर रख लेंगे, तब निश्चित रूप से ये जो टीबी होने की संभावना है, टीबी का जो आंकड़ा है वो उसके बाद कम होगा।
जी।
वर्तमान में ये कम होने की दर काफ़ी कम है।
डॉक्टर साहब जैसे बहुत सारी बीमारी आवे है और वो रही जावे है, तो कहीं अब मान सका कि अगर टीबी को इलाज संभव है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इको इलाज ले रहे हैं तो कहीं जड़ से ख़त्म हो सके है कि फिर कोई व्यक्ति ने होगो ही नहीं?
जड़ से ख़त्म होने का मतलब यहाँ पर यही है कि बीमारी हुई उसको, उसने इलाज लिया, व्यक्ति ठीक हो गया।
इलाज ले लिया,
अब वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को अपने को सही रखेंगे, कोई ऐसे ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाएंगे, अपनी दिनचर्या को सही रखेंगे, तो इसका मतलब उसमें टीबी होने की संभावना ना के बराबर
ना के बराबर है और कोई और व्यक्ति ने भी नहीं होगी।
नहीं होगी।
अगर हर व्यक्ति को इलाज संभव है, अगर हो जावे है, समय पर दवाई ले लेवे तो वो ठीक भी हो सके और दूसरा ने संक्रमित नहीं करे। तो भविष्य में अगर आप थोड़ा समय लंबे समय की अगर बात करा तो थोड़े टाइम बाद आ बीमारी की परेशानी जो भी है भी से आप निजात पा सका। हाँ भाई, खासी खासी जानकारी आपने मिल गई है कि आपने के के चीज़ा को ध्यान रखना है। डॉक्टर साहब एक बार आप बताया कि भाई जो फेफड़ा की टीबी है बी में आपने खास ध्यान रखना है कि कोई खांसे है छींके है तो बी से दूर रहना है। अगर लंबी बीमारी चल रही है अपनी तो बी के लिए जांच आपने आवश्यक है और जांच में अगर आप पॉजिटिव हैं तो इलाज भी आपने पूर्ण लेना चाहिए। डॉक्टर साहब चौपाल कार्यक्रम में थे आया और टीबी का बारे में इतनी चोखी जानकारी दी, बी के लिए थाने धन्यवाद देना चाहा। और अब मैं चाला हाँ फिर मिलांगा एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राम राम साहब।
धन्यवाद। नमस्कार।